तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung की जो Reminder app होती है दोस्तों, उसके अंदर एक नया अपडेट आया और कमाल के वहां पर नए फीचर को जोड़ दिया गया है। दोस्तों ये नए फीचर क्या है और कैसे इसको यूज करेंगे आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung की जो Reminder app होती है उसके अंदर एक नया अपडेट आया है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट्स पे और यहाँ जाना है अपडेट्स में। अपडेट्स में जाएंगे तो ये आपको देखेंगे ये अपडेट अवेलेबल है रिमाइंडर का, जो कि आप देखेंगे यहाँ पर मेरे पास कब रोल आउट हुआ है। वैसे तो 2 मई को, मतलब 2 तारीख को रोल आउट किया गया था, बट ये धीरे धीरे पहले तो प्रीमियम मोबाइल में, फिर धीरे धीरे फ्लैगशिप्स में और ऐसे करके सबको रोल आउट होता है। तो मेरे पास ये आज ही के दिन मेरे ए फिफ्टी टू एस में अपडेट आया है, तो मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। तो आप ये देखेंगे ये अपडेट 2 तारीख को आया है, जो कि ट्वेंटी थ्री एम बी का। और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर ये नए फीचर ऐड किए गए हैं, possible to sort reminder list manually, possible to move reminder to another category in the reminder list. तो इसको कर लेते हैं अपडेट। अपडेट होने के बाद मैं आपको बताता हूँ कैसे ये अपडेट फीचर काम करेंगे और ये कहाँ आपको मिलने वाले हैं। तो इसको होने देते हैं अपडेट। हो फाइनली अपडेट और ये डाउनलोड हो चुका है। अब इसके बाद डायरेक्टली आपको इसको कर लेना है ओपन। जो सबसे पहले जो फीचर है वो है पॉसिबल टू शॉर्ट करके। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है थ्री, यहाँ थ्री लाइंस में, और यहाँ जाना है आपको अपनी कोई सी भी कैटेगरीज में। लाइक मैं आ गया हूँ अपनी माई कैटेगरीज में। तो यहाँ पर आने के बाद आपको करना है थ्री डॉट्स पे क्लिक और यहाँ करना है शॉर्ट बाय पे। शॉर्ट बाय पे आप यहाँ पर आप देखेंगे आपको फिफ्थ नंबर पे कस्टम का ऑप्शन आ रहा है, जो कि पहले नहीं आता था। पहले यहाँ पर कैटेगरी का ऑप्शन आता था, अब यहाँ पर आपको कस्टम का ऑप्शन दे दिया है। कस्टम के ऑप्शन से होगा क्या, आपको यहाँ से कर देना है डन कस्टम पे क्लिक करके। अब क्या होगा, अब आप इजीली उसको यहाँ से मूव ऑन मूव अप कर सकते हैं। कैसे, आप यहाँ पर यू करेंगे और आप इजीली करके यहाँ से मूव अप मूव अप कर सकते हैं। आप बहुत इजीली यहाँ से ऊपर नीचे और ड्रैग करके इसको मूव ऑन कर सकते हैं कि किसको आपको पहले शॉर्ट करना है या किसको आपको बाद में शॉर्ट करना है। आप बहुत इजीली कर सकते हैं, जो कि पहले ऑप्शन नहीं था। तो सबसे पहला फीचर तो यही था। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड फीचर क्या है, possible to move reminder to another category in the reminder list. मतलब कि अगर आपने यहाँ पर बहुत सारे आपने कैटेगरीज बना रखी हैं और आप चाहते हैं कि ये वाले रिमाइंडर, जो ये वाली कैटेगरी का रिमाइंडर है वो मेरे दूसरे वाले कैटेगरी में चले जाए, तो आप बहुत इजीली आप मूव कर सकते हैं, जो कि पहले ऑप्शन नहीं आता था। अब आपको करना क्या है, लाइक मुझे my birthday वाला मेरे को करना है, मैंने यहाँ पर उसको क्लिक करा। पहले आपको नीचे सिर्फ 3 ऑप्शंस मिलते थे, अब यहाँ पर आपको 4 ऑप्शंस मिल रहे हैं, कंप्लीट, मूव, इंपॉर्टेंट, डिलीट। अब यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है मूव वाला, आपको दिख रहे होंगे। जैसे ही आप मूव पे क्लिक करेंगे तो आपको सारी कैटेगरीज मिल जाएंगी, कौन सी कैटेगरीज में आपको उसको मूव करना है। लाइक मुझे ये Sunny वाले पे करना है तो मैंने उसको क्लिक कर दिया और वो यहाँ से मूव हो गया। और अगर अब मैं यहाँ देखूंगा जाके Sunny में तो वो मेरे पास यहाँ पर मूव ऑन हो गया है। तो जो सेकंड फीचर था वो ये था कि आप कोई सी पहली कैटेगरी का, मतलब जोन सी कैटेगरी से अगर आपको कोई रिमाइंडर को मूव ऑन करना है अनदर कैटेगरी में, बहुत इजीली आप वहां पर कर सकते हैं। दोस्तों ये इन दो नए फीचर आए थे Reminder app में। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।